अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती 25 दिसंबर को नेशनल Good Governance Day मनाया जाता है, यानी राष्ट्रीय सुशासन दिवस। और आज मैं बताने जा रहा हूं कि Good Governance का क्या मतलब होता है। What is governance? Governance कहते किसको हैं? तो it is the process of decision making and the process by which decisions are implemented. कुल मिलाकर अगर कहें तो किस तरह से निर्णयों को लिया जाता है और उन निर्णयों को कैसे लागू किया जाता है। Governance can be used in several context such as corporate governance, जो कि कॉरपोरेट घरानों में होता है, बड़ी-बड़ी कंपनियों में। इंटरनेशनल गवर्नेंस जैसे अंतर्राष्ट्रीय शासन है, नेशनल गवर्नेंस राष्ट्रीय हो गया, और लोकल गवर्नेंस यानी स्थानीय स्तर पर शासन। तो गवर्नेंस कई लेवल पर है, जिन लेवल पर डिसीजन मेकिंग किया जाता है और उसकी प्रक्रिया क्या है, वो कैसे लागू किया जाता है। तो प्रश्न उठता है कि Good Governance का यानी सुशासन का क्या-क्या फीचर है, कैरेक्टर है, लक्षण है, जैसा कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने कहा है। तो सबसे पहले पार्टिसिपेशन यानी कि सहभागिता, लोगों की Good Governance में सहभागिता होनी चाहिए। गवर्नेंस में सहभागिता होगी लोगों की, तभी Good Governance कहलाएगा। So people should have a voice in decision making, either directly or through legitimate institutions that represent their interest. अगर लोग शासन में रुचि नहीं रखते हैं, डिसीजन मेकिंग में रुचि नहीं रखते हैं, तो फिर ये पार्टिसिपेशन नहीं हुआ। इसलिए पार्टिसिपेशन जरूरी है। दूसरी महत्वपूर्ण बात रूल ऑफ लॉ यानी कानून का शासन है। लीगल फ्रेमवर्क होना चाहिए, एक तरह से कानूनी संरचना होनी चाहिए जिससे कि फेयर और, और एक तरह से इम्पार्शियल रूल ऑफ लॉ लागू हो सके, ह्यूमन राइट की बहाली हो सके। तीसरा अवयव है Good Governance का ट्रांसपेरेंसी यानी कि पारदर्शिता। तो ट्रांसपेरेंसी है क्या कि जो सूचनाएं हैं वो सूचनाएं फ्री फ्लो होना चाहिए। Transparency is built on the free flow of information. Processes, institutions and information are directly accessible to this concern. इसलिए अगर सूचनाओं का एक तरह से फ्री फ्लो नहीं हुआ तो ट्रांसपेरेंसी नहीं हुआ। कैसे निर्णय को लिया जाता है, क्या निर्णय लिया गया और वो निर्णय कैसे लागू किया गया, ये ट्रांसपेरेंसी का मैटर है। और अगर ऐसा सूचनाओं का आदान प्रदान हो रहा है सरकार और नागरिकों के बीच में, तब माना जाएगा कि ये Good Governance हुआ।
रेस्पॉन्सिवनेस यानी कि दायित्व, रेस्पॉन्स कितना है। Institutions processes try to serve all stakeholders within a reasonable time frame. एक निश्चित समय की सीमा के दौरान जितने भी संस्थाएँ हैं और प्रक्रियाएँ हैं वो सभी रेस्पॉन्स दें जितने भी स्टेक होल्डर हैं, यानी कि उस प्रक्रिया से जितने लोग जुड़े हुए हैं। कंसेंसस ओरिएंटेड यानी कि सहमति प्रेरित, Good Governance के लिए सहमति जरूरी है। मेडिएशन यानी कि राय विचार विमर्श जरूरी है डिफरेंट स्तर पर सोसाइटी की, ताकि सहमति स्थापित हो सके। What is best, best interest of the whole community and how this can be achieved, जो बेस्ट इंटरेस्ट में हो उसके बारे में आम सहमति। Then equity की बात आती है, समता की बात आती है। जितने भी ग्रुप हैं जिसमें सबसे जो नीचे हैं वल्नरेबल ग्रुप हैं, उनको अपॉर्चुनिटी में सुधार आना चाहिए, उनको अवसर मिलना चाहिए, उनका वेलबींग, वेलबींग होना चाहिए, तभी Good Governance माना जाएगा। उसके बाद आता है इफेक्टिवनेस और इफिशियंसी। इफिशियंसी का मतलब होता है कम से कम रिसोर्स यूज करने पर अधिक से अधिक आउटपुट, और इफेक्टिवनेस का मतलब होता है कि आपका जो गोल है वो प्राप्त हुआ कि नहीं। तो जो प्रोसेस है, जो इंस्टीट्यूशंस है, उसे रिजल्ट मिलना चाहिए बेस्ट यूज रिसोर्स को करके। अकाउंटेबिलिटी मतलब होता है उत्तरदायित्व। Decision maker in government, private sector, civil society organisation, उसको जनता के प्रति उत्तरदायी होना चाहिए और साथ में जितने भी नेशनल, इंस्टीट्यूशनल स्टेक होल्डर है उनके प्रति तब होता है। अब सरकार के जो मेजर्स हैं, इनिशिएटिव है Good Governance के लिए, तो एक Good Governance इंडेक्स भी आया है। Good Governance इंडेक्स जी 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 आई भी कहते हैं, has been launched by the ministry of personnel, public grievance and person DOPT to determine the status of good governance in the country. और इसे होता क्या है कि Good Governance का स्टेटस क्या है, लेवल क्या है अलग-अलग राज्यों में और यूनियन टेरिटोरीज में। नेशनल ई, ई गवर्नेंस प्लान भी है जिसका विजन है to make all government services accessible to common man in his locality through common service delivery outlet and ensure efficiency, transparency and reliability of such services to all. Then right to information act, सूचना का अधिकार 2005 है, उसका उद्देश्य ही है कि सरकार के पब्लिक जो अथॉरिटीज हैं उनके विभिन्न प्रक्रियाओं के बारे में अगर जनता सूचना की मांग करती है तो उसके सूचना देना। सो that इसका उद्देश्य है कि जनता को यानी सिटीजन को सशक्त करना, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी बढ़ावा हो, करप्शन कम हो और लोगों की सहभागिता जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया है उसमें बढ़ना, बढ़ना चाहिए। और NITI Aayog, make in India programme, Lokpal, इन सब का उद्देश्य इस Good Governance को बढ़ावा देना है। तो ये Good Governance एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो सिविल सर्विसेज बीपीएससी में पूछा जाता है। आज, आज राष्ट्रीय सुशासन दिवस है 25 दिसंबर और इस अवसर पर Good Governance का ये आपके समक्ष ये प्रस्तुत है। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.